दोस्तों, अगर अभी आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर Windows 10 से Windows 11 के फ्री अपग्रेड का मैसेज नहीं आया है, नहीं अपग्रेड हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि या तो आपकी बायोस सेटिंग Windows 11 के अकॉर्डिंग नहीं है या फिर आपका हार्डवेयर Windows 11 को सपोर्ट नहीं करता है। खैर, प्रॉब्लम चाहे कुछ भी हो, हम यहाँ पर बात करते हैं सॉल्यूशन की, और सॉल्यूशन भी ऐसा जिसके अंदर आपको अपनी पुरानी Windows 10 को नहीं फॉर्मेट करने की जरूरत है, न किसी तरह की बायोस के अंदर चेंजेस करने की जरूरत है, यहाँ तक कि आपके जो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है आपके सिस्टम के अंदर वो भी आपको एज it is वापस मिल जाएंगे, और इवन आपका जो डेटा है, डेस्कटॉप, डाउनलोड्स, डॉक्यूमेंट्स, सब एज it is आपको Windows 11 के अंदर मिल जाएगा। तो देखो, वैसे तो YouTube के ऊपर बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है जिसके अंदर कईयों ने रजिस्ट्री एडिटिंग बताई है, कईयों ने CMD के ऊपर कुछ कमांड टाइप करके बताया है, लेकिन ये सारे थोड़ा सा डीप टेक्निकल हो जाता है, ये हर किसी को समझ में नहीं आता है। तो हम यहाँ पर बहुत ही सिंपल मेथड का यूज करके Windows 10 से Windows 11 के अंदर फ्री अपग्रेड करने वाले हैं। इसके लिए सिर्फ तीन ही बेसिक चीजें ऐसी है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। पहली बात तो ये कि जो आप Windows 10 का यूज कर रहे हैं वो डिजिटली लाइसेंस होनी चाहिए, ये आपको चेक कर लेना है सिस्टम प्रॉपर्टीज में जाने के बाद, ठीक है। सेकंड चीज, आप जो Windows 10 का यूज कर रहे हैं वो लेटेस्ट 22H2 वर्जन तक अपडेटेड होनी चाहिए। एंड तीसरी मेजर चीज है कि आपके सिस्टम के अंदर जो सी ड्राइव है उसके अंदर मिनिमम 60 जीबी का, 60 जीबी का स्पेस फ्री अवेलेबल होना चाहिए। अगर ये सारी रिक्वायरमेंट आपका सिस्टम पूरी करता है तो चलिए प्रैक्टिकल शुरू करते हैं। अब 11 में अपग्रेड करना है तो सबसे पहले हमें चाहिए होगी इसकी ISO इमेज। तो हम यहाँ पर गूगल सर्च करते हैं Windows 11 डाउनलोड। पहला ही जो लिंक आता है ऑफिशियल माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट का होता है जनरली, तो हम इस पे ही आ जाते हैं। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो है मीडिया क्रिएशन टूल डाउनलोड करके आप Windows 11 के ISO को डाउनलोड कर सकते हैं, और दूसरा होता है डिस्क इमेज के जरिए। एंड सेकंड चीज आपको डाउनलोड करनी होगी Windows 10 की ISO इमेज। जी हाँ, सही सुना आपने, Windows 10 की ISO इमेज। तो यहीं पर आपको ये जो Windows वाला ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको आना है एंड then Windows 10 पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर Windows 10 को डाउनलोड करने के लिए ओनली एक ही ऑप्शन है, मीडिया क्रिएशन टूल का। तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस के अंदर बताया है आपको किस तरह से Windows 10 या Windows 11 को डाउनलोड करते हैं। तो मैं यहाँ पर इस पार्ट को स्किप कर देता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी Windows को डाउनलोड कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मेरी डी ड्राइव है, यहाँ पर मैंने Windows 10 और Windows 11 दोनों की ISO इमेज को सेव कर रखा है। अब देखो, ये तो सभी को पता है कि Windows 11 के लिए मिनिमम हार्डवेयर रिक्वायरमेंट और उसका कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन Windows 10 के लिए ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। Windows 10 को आप किसी भी सिस्टम के अंदर जनरली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसी का फायदा उठाएंगे, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, देखो ये है Windows 10, ठीक है। तो हम सबसे पहले Windows 10 की जो ISO है इसको यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो आप किसी भी जिप कंप्रेसिंग टूल का आप यूज़ कर सकते हैं एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो यहाँ पर मैं Windows 10 की ISO को एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर Windows 10 की ISO extract हो चुकी है। तो एक बार मैं इसे ओपन करता हूँ एंड ओपन करने के बाद हमें जाना है इसके सोर्स फोल्डर के अंदर, ठीक है। एंड यहाँ पर हमको सेलेक्ट करना होगा install dot E S D file, ठीक है। तो हम यहाँ पर जाएंगे और ये है इसकी install dot E S D file, ठीक है। बड़े ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूँ, ठीक है। तो हमने Windows 10 की ISO extract किया है एंड उसके सोर्स फोल्डर के अंदर हम गए हैं और यहाँ पर जो इसकी install dot E S D file है दोस्तों, इसको हम कर देते हैं डिलीट। That's it, ये वाला टास्क हमारा कंप्लीट हो गया है। एंड then इसके बाद हमें क्या करना है, Windows 11 की ISO को राइट क्लिक करना है, ओपन विद में जाना है एंड विंडोज एक्सप्लोरर, ठीक है, ये करना है। तो ये जो ISO है हमारी वर्चुअली माउंट हो जाती है, ठीक है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, दिस पीसी को ओपन करते हैं हम, यहाँ पर आते हैं, Windows 10 की जो हमने ISO extract की है इस पर आते हैं, इसको कर देते हैं हम इधर एंड Windows 11 की जो ISO है उसको हम कर देते हैं इधर, ठीक है। तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड पे है ये Windows 10 की ISO जो एक्सट्रैक्ट की जा चुकी है वो है, एंड सेकंड ये है Windows 11 की माउंटेड इमेज। ओके, तो अब हम क्या करना है, Windows 11 की जो माउंटेड इमेज है इसके सोर्स के अंदर हम आएंगे एंड then यहां पर हमको जाना है install dot E S D file के अंदर। तो where is install dot E S D, शायद ऊपर चले गई, ये रही, ठीक है। और यहां पर हमको करना है इसे कॉपी, एंड कॉपी करने के बाद Windows 10 की जो हमने एक्सट्रैक्ट की थी यहां पर सोर्स के अंदर आना है हमको एंड यहां पर हमको कर देना है इसे पेस्ट। तो बेसिकली हमने क्या किया, Windows 10 के अंदर किसी भी तरह की हार्डवेयर रिक्वायरमेंट की जरूरत नहीं होती है। तो हमने जो इंस्टॉलेशन फाइल्स है वो तो Windows 10 की हम यूज करने वाले हैं, और जो एडिशंस की जो फाइल्स होती है जिसके अंदर Windows के सारे एडिशंस अवेलेबल होते हैं वो हमने Windows 11 के Windows 10 के ISO के अंदर इंसर्ट कर दिए हैं। बेसिकली हमने ये काम किया है। ओके, then इसके बाद हम कर देते हैं इसको Windows 11 की जो ISO है इसको हम कर देते हैं एग्जैक्ट। That's it, ये हमारा काम हो गया है और लगभग प्रिपरेशन भी हमारी पूरी हो चुकी है। अब आपको अपग्रेड करने के लिए क्या करना है, सिंपली Windows 10 के ISO को डबल क्लिक करके ओपन करना है एंड then यहाँ पर जो सेटअप है इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इसे ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इंस्टॉल Windows 10, तो चिंता वाली बात नहीं है, इंस्टॉल आपकी Windows 11 ही होगी, ठीक है। तो change how Windows setup download updates, इस पर आपको क्लिक करना है और ये जो ऑप्शन है नॉट राइट now, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है एंड then simple इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आप चाहे तो यहाँ पर नेट डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं, ये पूरा प्रोसेस वैसे भी ऑफलाइन होने वाला है। इसके बाद लाइसेंस एग्रीमेंट हमारे सामने आ जाता है, देन एक्सेप्ट। मेरी उम्मीद से ज्यादा ही टाइम ये ले रहा है, खैर एनीवे सब्र का फल Windows 11 होता है, तो हमें यहाँ पर वेट करना होगा।
अब हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स आ गया है रेडी टू इंस्टॉल। Windows 10 की हमारे पास होम सिंगल लैंग्वेज एडिशन था, तो ये अपग्रेड होने वाला है Windows 11 home single language edition के अंदर। एंड यहाँ पर सब कुछ हमारा हमको वापस मिल जाएगा, की personal file and apps, that's it. तो जो हम चाह रहे थे वो हमारा टास्क यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। ओके, तो सिंपल इसके बाद आपको इंस्टॉल वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब वैसे तो यहाँ पर आपको इंस्टॉलिंग विंडोज 10 शो हो रहा है, लेकिन दोस्तों ये Windows 11 को इंस्टॉल कर रहा है, तो बस थोड़ा सा पेशेंस आपको रखना है। आपके सिस्टम की हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन और आपकी एसएसडी की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है कि इसके अंदर कितना टाइम लगने वाला है। पहला प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपका सिस्टम रीस्टार्ट हो जाएगा एंड रीस्टार्ट होने के बाद आप देखेंगे कि विंडोज 10 की जगह पर अब आपके सामने Windows 11 का ब्यूटीफुल लोगो नजर आ रहा है। तो Windows 10 से Windows 11 के अंदर हम अपग्रेड हो चुके हैं। तो एक बार हम यहाँ पर सिस्टम की प्रॉपर्टीज में जाकर के चेक कर लेते हैं। सेटिंग के अंदर हम जाते हैं एंड देन इसके बाद हम आते हैं सिस्टम के अंदर और एक बार हम यहाँ पर एक्टिवेशन टैब के अंदर चेक करते हैं कि जो हमारी विंडोज 10 डिजिटल लाइसेंस थी, और आप यहाँ पे देख सकते हैं Windows 11 भी हमारी डिजिटली लाइसेंस्ड है। ओके, बहुत ही अच्छी बात है। तो हम वापस जाते हैं सिस्टम के अंदर और एक बार हम जाते हैं अबाउट में एंड आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं Windows 11 home single language edition 24H2 latest release free upgrade. तो दोस्तों इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोस देखते रहने के लिए don't forget to subscribe TechnoBaazi. अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।